नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. आज की वीडियो में हम बात करेंगे कोटक महिंद्रा स्टॉक के बारे में। कोटक महिंद्रा में मुझे लगता है कि बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है और इसमें काफ़ी सारे फ्रेंड्स है तो जो कि इनमें लॉस में अभी है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कोटक महिंद्रा स्टॉक को कवर करेंगे और देखेंगे कि इसमें क्या अपॉर्चुनिटी है और कौन सा लेवल तक हमें होल्ड करके चलना चाहिए और क्यों लेके चलना चाहिए, उसके पीछे का रीजन भी समझेंगे फ्रेंड्स। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबको जरूर एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर पहली बार आपने इस चैनल पर विजिट किए हैं चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं video without wasting time. Friends, अगर आज के दिन देखेंगे यहाँ कोटक महिंद्रा में तो एक थोड़ा सा तेजी देखने को मिला है जो कि 0.7 परसेंटेज का। लेकिन अभी अगर हम बात करेंगे कंपनी के बारे में, ये कंपनी में एक बहुत बड़ी सा अपॉर्चुनिटी है, तो अपॉर्चुनिटी के बारे में बाद में बात करेंगे, पहले कंपनी का फंडामेंटल देख लेते हैं फ्रेंड्स। ये जो कंपनी है 3,35,000 करोड़ का मार्केट कैप है। इस बैंक में अगर हम देखते हैं तो इस हिसाब से कंपनी का प्रमोटर के पास में 22% परसेंटेज का हिस्सेदारी देखने को मिला है। और स्टॉक का ऑल टाइम हाई के बारे में अगर बात करेंगे, यहाँ पे 2253 अभी स्टॉक का ऑल टाइम हाई है और स्टॉक अभी करंट लेवल पे चल रहा है 1690। निफ्टी 50 का स्टॉक है और मार्केट में भारी गिरावट में यहाँ पे भी बहुत अच्छे से यहाँ पे करेक्शन हुआ है। अगर हम बात करेंगे कंपनी का रिजल्ट के ऊपर आ जाते हैं, कंपनी का जो रेवेन्यू है यहाँ पे 8,838 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू देखने को मिला है। उसी के साथ में अगर हम अदर इनकम देखते हैं, कंपनी के पास में जो अदर इनकम देखने को मिला है 7,956 करोड़ का यहाँ पे कंपनी का अदर इनकम देखने को मिला है मार्च टू मार्च अगर कंपेयर करते हैं तो। फ्रेंड्स, अगर हम नेट प्रॉफिट आके देखते हैं, यहाँ पे मार्च के क्वार्टर में यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखने को मिला है 3,892 करोड़ का कंपनी का नेट प्रॉफिट देखने को मिला है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी नेट प्रॉफिट में बहुत बढ़िया सा जंप देखने को मिला है। अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर के बेसिस पे भी देखते हैं तो भी यहाँ पे जंप देखने को मिला है। लास्ट चार क्वार्टर में अगर हम देखेंगे यहाँ पे बारह हज़ार ट्वेल्व थाउजेंड एटी नाइन करोड़ का यहाँ पे लास्ट चार क्वार्टर में नेट प्रॉफिट देखने को मिला है। अगर हम यहाँ पे रेवेन्यू के बारे में बात करेंगे तैंतीस हज़ार सात सौ चालीस करोड़ का यहाँ पे रेवेन्यू भी देखने को मिला है। कंपनी में अगर हम देखेंगे तो कंपनी का एक रिजर्व बहुत बढ़िया से ग्रोइंग होते जा रहा है। अगर हम प्रमोटर होल्डिंग के बारे में बात करेंगे, प्रमोटर के पास में यहाँ पे nine twenty five point nine पर नाइन एट परसेंटेज का हिस्सेदारी है और एफ आई के पास में भी एक ज़बरदस्त हिस्सेदारी है जो कि forty point eight six percentage का, और डी आई के पास में भी एक ज़बरदस्त हिस्सेदारी है जो कि म्यूचुअल फंड के पास में है यहाँ पे सिक्सटीन पॉइंट सिक्स परसेंटेज का। और अगर हम रिटेल पब्लिक के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे जो सिक्सटीन पॉइंट फाइव सिक्स का यहाँ पे हिस्सेदारी देखने को मिल रहा है, यहाँ पे अगर हम फोर, ये जो फोर परसेंट है स्ट्रॉन्ग हैंड्स में होल्डिंग है, इसको अगर हम माइनस कर देते हैं तो यहाँ पे रिटेल पब्लिक के पास में ट्वेल्व परसेंटेज का हिस्सेदारी देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे, ये जो स्टॉक गिरा है तो इसका अगर हम आर एस आई के बारे में बात करेंगे, इसका आर एस आई बिल्कुल एक आ चुका है जो कि थर्टी सिक्स थर्टी फाइव के पास में इसका आर एस आई देखने को मिल रहा है और उसी के साथ में टू हंड्रेड डे मूविंग एवरेज के नीचे भी चल रहा है। अगर हम देखेंगे इस स्टॉक में, मैं जिस हिसाब से मुझे लग रहा है यहाँ पे एक बहुत बढ़िया सा अपमूव आ सकता है, क्योंकि हर एक गिरावट के बाद में आप देखेंगे तो यहाँ पे एक बहुत ज़बरदस्त तरीके से तेजी आता है। आप अगर देखेंगे तो यहाँ पे यहाँ पे भी मार्केट जब फॉल हुआ था उस टाइम पे मार्केट गिरा था, लेकिन मार्केट जैसे रिकवरी किया इमीडिएटली ये स्टॉक ने अपना यहाँ से स्टॉक का जो वन थाउजेंड का प्राइस था इमीडिएटली अपना टू थाउजेंड प्राइस तक का एक हंड्रेड परसेंट का बिल्कुल एक अपसाइड मूव दिखाया है। फ्रेंड्स ये जो स्टॉक है ना इसमें बिल्कुल रिस्क भी नहीं है, क्योंकि निफ्टी फिफ्टी का स्टॉक है और सबसे ज़्यादा होल्डिंग जो है यहाँ पे स्ट्रॉन्ग हैंड्स में होल्डिंग है फ्रेंड्स, जो कि एफ आई के पास में है, प्रमोटर के पास में है, डी आई के पास में है। तो ये सारे स्टॉक में हमें पैनिक बिल्कुल करने की ज़रूरत नहीं है। अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे कितना परसेंटेज का यहाँ पे फॉलोअप देखने को मिला है, कितना परसेंटेज स्टॉक गिरा है यहाँ से। अगर हम वो चीज़ को स्टडी करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे एक बिल्कुल 25% का एक स्ट्रॉन्ग करेक्शन देखने को मिला है यहाँ पे। तो इसके बाद में अगर हम इसमें टारगेट की बात करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे मुझे लगता है यहाँ पे बिल्कुल एक बटन बन चुका है, ठीक है, इस लेवल पे हमें बाय करना चाहिए। अगर हम एक्चुअल बॉटम की अगर कैलकुलेशन करेंगे तो Stock Market में हमें फिर अपॉर्चुनिटी हमारे हाथ से निकल भी सकता है फ्रेंड्स। हर एक स्टॉक में कभी भी किसी को बॉटम पता नहीं है, ये बी ऑनेस्ट अगर हम इस चीज़ की बात करेंगे तो। लेकिन अगर हम यहाँ पे कोई भी एक फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, निफ्टी फिफ्टी का स्टॉक है, अगर 20-25% का करेक्शन होता है उसके बाद में अगर हम बाय करते हैं तो यहाँ पे हमारा रिस्क रिवार्ड रेशियो जो है हमारा फेवर में रहता है। तो यहाँ पे वो चीज़ के लिए अगर हम बात बात करेंगे तो यहाँ पे इससे पहले कितना परसेंटेज का ये फॉल भी देखने को मिला है, वो चीज़ को हम जरूर एक बार स्टडी करना चाहिए। यहाँ पे तो एक ट्वेंटी फाइव परसेंटेज का फॉल देखने को मिला है। अगर हम कोविड के टाइम की बात करेंगे, कोविड के टाइम पे ये स्टॉक में कितना परसेंटेज को कितना परसेंटेज का फॉल देखने को मिला था कोविड के टाइम पे फ्रेंड्स, यहाँ पे एक भारी गिरावट देखने को मिला था, मुझे बिल्कुल याद है। यहाँ पे लगातार लोअर सर्किट लग रहा था यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी का स्टॉक में। तो यहाँ पे कोविड के टाइम पे देखिए, कोविड के टाइम पे बिल्कुल एक फोर्टी परसेंटेज का गिरावट देखने को मिला था। उससे पहले अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे उससे पहले 2018 को अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे एक ट्वेंटी एट परसेंटेज का गिरावट देखने को मिला था। मार्केट में बहुत बार फॉल जरूर हुआ है, लेकिन ये स्टॉक ने स्ट्रांग रिकवरी दिखाया है। इमीडिएटली ये स्टॉक में हमें रिकवरी भी देखने को मिला है। इससे पहले अगर हम ये चीज़ को भी स्टडी करेंगे कि कितना परसेंटेज का फॉल देखने को मिला है, उससे पहले जो फॉल देखने को मिला है यहाँ पे ट्वेंटी वन परसेंटेज का फॉल देखने को मिला है। उससे पहले अगर हम बात करेंगे 2013 को, ठीक है, 2013 को अगर हम कैलकुलेशन करते हैं तो 2013 को ये स्टॉक में एक 25-26 परसेंटेज का फॉल देखने को मिला है। हर एक गिरावट में अगर हम देखते हैं यहाँ पे 26% का फॉल है, यहाँ पे 21% का फॉल है, यहाँ पे 29% का फॉल है, उसके बाद में कोविड के टाइम पे 40% का फॉल है। तो फ्रेंड्स मुझे लगता है ये कि आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी की तरह लेना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी ये स्टॉक में एक अच्छा करेक्शन हो चुका है। अगर हम टारगेट के बारे में बात करेंगे उसके बाद में टारगेट टारगेट को हम समझेंगे कौन सा टारगेट तक ये स्टॉक को हमें लेके चलना चाहिए। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे एक ट्वेंटी सेवन परसेंटेज का बिल्कुल एक फॉल हो चुका है। तो यहाँ पे हमें टारगेट देखना पड़ेगा कि ये स्टॉक में कौन सा टारगेट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए।
यहाँ पे मुझे लगता है ये जो टारगेट है ना, मार्केट ने जैसे यहाँ पे रिएक्ट किया है तो मुझे लगता है जितना बड़ा फॉल यहाँ पे लिया है उससे ज़्यादा भी यहाँ पे टारगेट अचीव हो सकता है, लेकिन उससे जितना डेप्थ लिया है तो उसी डेप्थ को कवर अगर करेंगे तो भी वह डेप्थ कवर हो सकता है। लेकिन मुझे लगता है ये स्टॉक में अगर आप यहाँ तक भी लेके चलते हैं वो टारगेट बिल्कुल अचीव हो सकता है। उसके पीछे का रीजन भी मैं आपको बताऊंगा फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे यहाँ पे कप विथ हैंडल का पैटर्न बनाया है, लेकिन मार्केट में जैसे फॉल हुआ है मार्केट के साथ में स्टॉक में फॉल देखने को मिला है, और लेकिन जिससे मार्केट रिकवर करेगा इमीडिएटली ये अपना टारगेट अचीव करेगा, जो कि कप विथ हैंडल का पैटर्न के हिसाब से। अगर कप विथ हैंडल पैटर्न के हिसाब से हम जाते हैं तो कौन सा टारगेट हम ले सकते हैं, तो उस चीज़ का अभी हम देखेंगे फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे ये जो फॉल हुआ है ना, ये जो डेप्थ हुआ है, ये डेप्थ को अगर हम यहाँ पे नेक लाइन के ऊपर लेके प्लेस करते हैं तो वो जो टारगेट निकल करके आता है उसी टारगेट के लिए हमें लेके चलना चाहिए अपना पोर्टफोलियो में। देखिए बिल्कुल यहाँ तक अगर हम लेके चलते हैं सेफर साइड में हमें 2450 का जो टारगेट है बिल्कुल अचीव हो सकता है। वहाँ तक अगर अपना पोर्टफोलियो में लेके चलते हैं कितना परसेंटेज का गेन देखने को मिल सकता है वो चीज़ को हम अभी देखेंगे फ्रेंड्स। देखिए बिल्कुल यहाँ तक का अगर हम लेके चलते हैं अपना पोर्टफोलियो में बिल्कुल एक 45-46 परसेंटेज का गेन देखने को मिल सकता है, जो कि फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है और एक ज़बरदस्त तरीके से हमें गेन भी दे सकता है और हमें बिल्कुल रिस्क भी नहीं है फ्रेंड्स। ठीक है, ये चीज़ को बिल्कुल आप समझिए तो उस हिसाब से अपना पोर्टफोलियो में लेके चलिए स्टॉक को। फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग है, पैनिक बिल्कुल मत कीजिए। अगर आप लॉस में हैं तो यहाँ पे एवरेजिंग भी कर सकते हैं। ओवरऑल मुझे यही कहना है। तो अगर आप आपको ये स्टॉक सही लगता है आप खुद का एनालिसिस जरूर एक बार कीजिए। आप खुद का एनालिसिस के बेस पे ये स्टॉक में पोजीशन बना सकते हैं, लेकिन पोर्टफोलियो को जरूर डाइवर्सिफिकेशन रखिए और किसी भी स्टॉक में बाइंग कर रहे हैं आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिए, तो उस बेसिस पे आप मार्केट में पोजीशन बनाइए फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।